नमस्ते दोस्तों, नमस्कार साथियों, मैं रोहताश आज आपके सामने हाजिर हूँ एक कॉमन क्वेरी को लेकर। दोस्तों, मुझे बहुत सारे लोगों ने पूछा है कि पुरुषोत्तम मास क्या होता है, जिसे मलमास कहते हैं वो क्या है। तो उनका सवाल है कि नॉर्मली क्या होता है कि श्राद्धों के बाद अगले दिन से ही नवरात्रि शुरू हो जाते हैं, लेकिन इस बार ऐसा क्यों नहीं है और बीच में एक महीने का गैप क्यों है। तो इसके बारे में उन्होंने मुझसे जानकारी मांगनी चाहिए। दोस्तों, अगर आपको पसंद आए इन्फॉर्मेशन तो प्लीज़ शेयर कीजिए। तो कई दर्शकों ने मुझसे पूछा है कि ये जो एक बीच में महीना पड़ा है श्राद्ध के बाद और नवरात्र से पहले, एक तो इसका कारण क्या है और क्या ऐसा कोई अशुभ टाइम है ये, क्या हम कोई नया काम शुरू कर सकते हैं, अगर कोई ऐसा काम जिससे लॉन्ग टर्म में उन्हें बेनिफिट लेना हो, कोई इन्वेस्टमेंट करनी हो, तो क्या वो कर सकते हैं। तो प्रिय दर्शकों, मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में जाकर थोड़ा सा पहले एक भूमिका बता देता हूँ, जिससे कि आपको बात समझने में आसानी रहेगी। तो मैं बिल्कुल सिंपल करके समझाऊंगा, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है और बिल्कुल आसानी से आपको बात समझ में आ सकेगी। दोस्तों, मेरी कोशिश यही रहती है कि कॉम्प्लिकेटेड से कॉम्प्लिकेटेड चीज़ को मैं बिल्कुल सहजता के साथ और सरलता के साथ आपके सामने प्रेजेंट कर सकूं, जिससे कि आपको आ, उस बात के पीछे क्या लॉजिक है वो आपको पता लग सके। तो दोस्तों, होता क्या है कि आ, इंडिया में हम लूनर कैलेंडर भी यूज़ करते हैं और सोलर कैलेंडर भी यूज़ करते हैं। तो जो चंद्रमा पर आधारित कैलेंडर को भी हम यूज़ करते हैं और सूर्य पर आधारित कैलेंडर भी हम यूज़ करते हैं। तो जो चंद्रमा पर आधारित कैलेंडर है उसे आमतौर पर पंचांग बोल दिया जाता है। हालांकि पंचांग एक बहुत डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन होती है, सिर्फ सूरज और चंद्रमा के बारे में ही नहीं, बाकी सारे प्लैनेट्स के बारे में भी, और किसी एक पर्टिकुलर इंस्टेंट पर, किसी एक पर्टिकुलर लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड पर, आ, किसी एक स्पेसिफिक जगह पर सितारों की क्या स्थिति होगी, प्लैनेट्स की क्या पोजीशन होगी, वो भी हम पंचांग से कैलकुलेट करते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि तिथि का निर्माण एक दिन और एक रात इसे मिलकर होता है। तो दिन यानी सूर्योदय के बाद का समय और रात यानी चंद्रोदय के बाद का समय, तो इसे एक तिथि बोला जाता है। तो जो सूरज का महीना होता है वो तो आप सोलर मंथ को तो आप जानते ही होंगे। जब सूर्य का प्रवेश नई राशि में होता है, नए ज़ोडियाक में सूरज का प्रवेश होता है, तो वो नया महीना कहा जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल सूर्य का प्रवेश यदि कार्तिक मास में हुआ है तो वो महीना कार्तिक होगा, हिंदी का कार्तिक महीना होगा। लेकिन जो चंद्रमा का महीना होता है वो थोड़ा सा डिफरेंट होता है। वो कैसे डिफरेंट होता है मैं आपको समझाना चाहूँगा। जैसे नो मून डे से फुल मून डे और फुल मून डे से नो मून डे। तो पहले जो चौदह दिन हैं अमावस से पूर्णिमा तक और फिर पूर्णिमा से अमावस्या तक, तो आप ऐसे साइन कर्व की तरह ऐसे जानिए तो पूरा जो टोटल समय होता है वो 29.5 डेज़ का होता है, मतलब साढ़े उनतीस दिन का समय जो होता है वो चंद्रमा पर आधारित महीने का समय होता है। तो इसमें प्रॉब्लम कहाँ पे आती है, तो जो चंद्रमा के हिसाब से जो महीने हैं जब उनका हम टोटल करेंगे तो 354 या 355 डेज़ वो बनते हैं पूरे साल के। जो सूरज का कैलेंडर है उसके हिसाब से हमारे दिन बनते हैं साल के एंड में जाके 365 डेज़ एंड 6 आवर्स। तो वो जो छः आवर्स हैं वो चार साल के बाद में लीप ईयर बन जाता है, एक एक्स्ट्रा दिन बन जाता है जिसे हम 29 फरवरी को ऐड कर देते हैं। तो हिंदी के साल में 355 डेज़ या 354 डेज़ और कुछ घंटे बनते हैं। तो ये जो 11 दिनों का जो रिमाइंडर है, तो आप हिसाब लगाइए तीन साल के बाद में वो करीब करीब 33 दिन या 32 दिन ऐसे बन जाते हैं। तो वो एक एक्स्ट्रा महीना ऐड हो जाता है। तो वो जो एक्स्ट्रा एक महीना ऐड हुआ है, तो वो जो एक नया महीना ऐड हुआ है, अब इस महीने में हुआ क्या है कि सूर्य के पास किसी नई राशि का चार्ज अभी नहीं है, ठीक है, तो वो पुरानी ही राशि में है, क्योंकि हमने जो बैलेंस था दिनों का तो वो हमने कहीं ना कहीं एकोमोडेट करना है। तो ये रीज़न है, इसके कारण जो ये एक्स्ट्रा महीना जो ऐड हुआ है इसे हम पुरुषोत्तम मास भी कह देते हैं। और कई बार आ, मेरे ख्याल वेस्ट इंडिया में वेस्ट इंडिया में पुरुषोत्तम मास कहा जाता है और शायद छत्तीसगढ़ के आसपास और डेक्कन पार्ट ऑफ इंडिया जो है वहाँ पे मलमास भी कहा जाता है इसे।
तो अब इसके बारे में तरह तरह की भ्रांतियाँ मौजूद हैं। कोई कहता है कि भाई ये पूरे महीने आप पूजा पाठ करें, कोई नया काम ना लें, कार ना ख़रीदें, कोई घर ना ख़रीदें, कोई ऐसा काम ना करें जिससे लंबे समय तक आपको बेनिफिट लेना हो। तो इसके बारे में मैं कहूँगा कि ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, अगर आप कोई काम नहीं करना चाहते हैं तो मत करें, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि ये पूरा का पूरा जो महीना है वो अशुभ हो गया है या कोई इनऑस्पिशियस हो गया है, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो it's just like another month actually. तो तो बाकी का सारा काम जैसा आप करते रहे हैं वैसा ही आप कर सकते हैं। जो ऑस्पिशियस और इनऑस्पिशियस टाइम है वो हम एक पर्टिकुलर आदमी का उसके होरोस्कोप के हिसाब से हम कैलकुलेट कर सकते हैं, तो उसके पर्टिकुलर सितारों के हिसाब से हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि भाई कौन सा टाइम ऑस्पिशियस है, कौन सा इनऑस्पिशियस है। जनरल मासेस का यदि हम कहें कि भाई कोई ऐसा इनऑस्पिशियस टाइम होता है तो मैं उससे एग्री नहीं करता जनरल केस में, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा जनरल आइडिया हो जाता है। हाँ, ऐसा ज़रूर है कि कभी कभी ऐसा समय भी चलता है जब आप मास ऑस्पिशियस और मास इन ऑस्पिशियस टाइम आप कैलकुलेट कर सकते हैं और उसके हिसाब से कुछ घटनाएं भी होंगी। तो जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल आप समझ सकते हैं आजकल कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन है, तो आप मास इन इन ऑस्पिशियस टाइम आप निकाल के देख सकते हैं कि भाई ऐसा कौन सा टाइम होगा जब मैक्सिमम कैजुअल्टीज़ होंगी, जब मैक्सिमम लोग जो है वो आ, परेशान होंगे। तो लेकिन उसमें भी अगर मान लीजिए इंडिविजुअल लोगों के स्टार्स अच्छे बैठे हुए हैं तो चाहे लाख मतलब कोविड नाइन्टीन फैला हो, लेकिन उनका बचाव होता रहेगा। ठीक है, तो मेरे कहने का मतलब यहाँ पे क्या है कि आपको जो ऐसे कॉमनली बताया जाता है कि भाई ये महीना ख़राब है या ये राहु काल है, इवन राहु काल भी सभी के लिए ख़राब नहीं होता। राहु काल में भी यदि आपका राहु अच्छा बैठा है आपकी कुंडली में और आपने राहु से संबंधित यदि कार्य करने हैं तो राहु से संबंधित काम क्या होते हैं, जैसे जासूसी का काम, मतलब रिसर्च का काम, या कोई इंटरनेट से रिलेटेड काम, या कोई ऐसी रिसर्च जो आम आदमी न देख पाता हो, ठीक है। तो कोई ऐसी एल्गोरिदम आपको बनानी है जो आमतौर पर आपको समझ में नहीं आ रही है, तो और आपकी कुंडली में राहु अच्छा बैठा हुआ है, ठीक है, तो आप ये एक्सपेरिमेंट ट्राई करके देखना, जो भी आपका, आप किसी भी दिन जो राहु काल होगा तो उस समय आप समझने की कोशिश करना, आप पाएंगे कि आप उसे जल्दी समझ सकते हैं उस समय के दौरान। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, इन्हें भी आपको, अब क्योंकि ये स्पेसिफिक बातें हैं इसलिए उनके बारे में कोई आपको डिटेल में नहीं बताना चाहता, या यूँ कह लीजिए बताना मुश्किल भी है, क्योंकि अगर मान लीजिए बीस करोड़ लोग हैं तो हम मतलब बीस करोड़ लोगों को कैसे जनरलाइज़ करेंगे, आप ये सोचिए। इसीलिए अगर आपको मोर स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है तो आप, आपको राब्ता करना पड़ता है किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर का। क्यों? क्योंकि एस्ट्रोलॉजी में बहुत सारे millions and millions, rather trillions of combinations are present there, so you can't you know just generalize something. You can't say that uh, this thing will be inauspicious for all the people or this thing will be auspicious for everybody. You can't say like that. तो दोस्तों मैं समराइज़ कर दूं कि मैं क्या बताना चाहता था, क्योंकि अक्सर चर्चा जो है वो थोड़ी लंबी हो जाती है। जो लोग मेरे स्टूडेंट्स रहे हैं वो <laughs> जो लोग मेरे स्टूडेंट्स रहे हैं वो इस बारे में जानते हैं कि मैं कई बार ज़्यादा बताने के चक्कर में जो डिस्कशन है वो ऑफ the track भी कई बार हो जाती है, तो उसके लिए मैं आपसे क्षमा मांगना चाहूँगा। तो दो तीन चीज़ें मैंने आपको बतानी चाहिए। एक तो ये कि इंडिया में सोलर और लूनर कैलेंडर दोनों हम यूज़ करते हैं। तो सोलर कैलेंडर के हिसाब से तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटे का समय जो होता है उसके जोड़ से एक साल बनता है। लूनर कैलेंडर के हिसाब से जो हमारा महीना होता है उसमें साढ़े उनतीस दिन का समय होता है, करीब करीब उनतीस उनतीस दिन और कुछ घंटे। जो लूनर साल है, चंद्रमा पर आधारित कैलेंडर के हिसाब से जो साल है उसमें कोई 354 डेज़ और कुछ घंटे बनते हैं, मतलब राउंड ऑफ करने के बाद अप्रॉक्सीमेटली। और जो 11 दिनों का बैलेंस है उसे एकोमोडेट करने के लिए, तीन साल के बाद में उसे एकोमोडेट करने के लिए एक एक्स्ट्रा महीना हमें देना पड़ता है, जिसे कि मल मास या पुरुषोत्तम मास कहा जाता है। कई कल्चर्स में क्या है क्योंकि हमारे सोलर सिस्टम में जो भी कुछ चल रहा है वो सब सोलर एनर्जी के हिसाब से ही चल रहा है ना, सूरज की पोजीशन के हिसाब से ही सारा कुछ चल रहा है ना। आपने अगर साइंस पढ़ी होगी तो तो उसमें भी आपने पढ़ा होगा कि हम जो भी कुछ हैं, मतलब फूड चेन के अंदर, फूड वेब के अंदर जो सोलर एनर्जी है वो जब ट्रांसफ़र होती है from grains to herbivorous animals, from herbivorous animals to carnivorous, you know, तो वो सब सूरज की ही एनर्जी है, उसी का कमाल है। तो कई कल्चर्स में हमारे यहाँ पे ऐसी मान्यता है कि जब सूरज के पास में किसी इंडिपेंडेंट महीने का चार्ज नहीं है तो वे मानते हैं कि ऐसे समय में आप ऐसा काम करना अवॉइड करें जिससे आपको लंबे समय तक कोई फ़ायदा लेना हो, ठीक है। पर मैं यहाँ पर यह कहूँगा कि आप जैसे बाकी के महीने में जो सब करते हैं वही आप इस महीने में भी आप कर सकते हैं, क्योंकि ये डिपेंड करता है कि आपकी कुंडली में आपके स्टार्स कैसे बैठे हैं। हम उन्हीं के बेसिस पर ये चीज़ बता सकते हैं कि कौन सा टाइम आपका ऑस्पिशियस है, कौन सा नहीं। और इस तरह से जनरलाइज़ करना मेरे हिसाब से बहुत उपयोगी बात नहीं है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आप मुझे comment करके बताइए कि आपको जानकारी कैसी लगी। मुझे comment करके कोई और आपके जो सवाल हों तो आप मुझे टॉपिक दीजिए, उसके बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। और आपको जानकारी पसंद आई हो तो आप उसे like करें, शेयर करें। जब आप एक नई इन्फॉर्मेशन आप दूसरे लोगों को बताएंगे तो कहीं ना कहीं आपको इस बात का क्रेडिट मिलेगा। और दूसरे लोग भी जो जैसे मान लीजिए अगर वो कोई नया काम करना चाहते हैं और किसी के द्वारा मिसगाइड करने पर नहीं कर पा रहे हैं, अगर आप उन्हें लॉजिकल इन्फॉर्मेशन आप उन तक पहुंचाएंगे तो ये एक अच्छी बात होगी। तो दोस्तों आपसे विदा लेना चाहूँगा। Thank you very much.